हेलो दोस्तों इस वीडियो को देखने से पहले हमारे यूटूब चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारा लेटेश्ट वीडियो मिले आपको सबसे पहले बिहार की महिलाओं ने विभिन्य छेत्रों में अपना जल्वा दिखाया है और अपने टैलेंट और हुनर के बदोला देश और विदेश में नाम कमाया है बिहार का मान बढ़ाने में बिहार की बेटियों का भी योगदान कम नहीं है रुबरू बिहार के इस रेनी में हम आज बात करेंगे बिहार के हाजीपूर में जन्मी कवीता राय की जिन्होंने भार्तिय महिला क्रिकेट टीम में जगा बनाई और अंतररास्टिक क्रिकेट मैच भी खेला कवीता राय का जन्म बिहार के वैशाली जिला के हाजी पुर्दस अप्रेल 1980 को हुआ था कवीता राय भाठी महिला क्रिकेट टीम में माध्यम तेज गेनबाज वा बल्लेबास थी कवीता राय को क्रिकेट में ज्यादा मौके तो नहीं मिल पाएं परन्तु जितना मौका मिला उन्होंने अपनी चंता को साबित किया कवीता राय क्रिकेट के विभी ने रूपों में बहतर प्रदर्शन किया है बिहार में क्रिकेट की खराब हालत के बावजूद कवीता राय ने क्रिकेट में अपने स्थान बनाने में काम्याब रही है और अंतररास्टिय मैच खेलने में काम्याब रही हाला कि कवीता राय को ज्यादा मौके तो नहीं मिले वो सिर्फ एक अंतररास्टिय मैच ही खेल सकी कवीता राय ने वश 2000 में हुए महीला क्रिकट विश्व कप के लिए 15 सदस्य टीम में भी चेयन हुआ था वश 2000 में कवीता राय ने अपना एक मात्र अंतररास्टिय क्रिकट मैच रिलंका के खिलाख खेला उस मैच में कवीता राय ने शांदार गेन बाजी की और 10 ओवर में उन्होंने 3 मेडेन ओवर निकाले और 2 विकेट भी लिया उस मैच में भारत जीत भी गया परन्तु उसके बाद कवीता राय को फिर मौका नहीं में सकते अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रूबरू बिहार को सब्सक्राइब करें और बिहार के निश्पक्ष एवं ताजा खबरों के लिए हमारे वेबसाइट बिहारी.news को विजिट करें शुक्रिया